हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-08 का यूनिट फिफ्थ पढ़ने जा रहे हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे इस पूरे यूनिट के अंदर में कितने लेसन्स हैं, कौन-कौन से टॉपिक्स बनेंगे, किस तरह के क्वेश्चंस बनेंगे, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। एक तरह का ये सेलेक्टिव स्टडी का माध्यम रहेगा आपके लिए। जैसे आपका एग्जाम का डेट बहुत नज़दीक आ चुका है, आपका 8-9 दिसंबर से एग्जाम स्टार्ट है ऑलमोस्ट, और आज 22 नवंबर हो गया, ठीक है। तो आप कम टाइम के अंदर में आप सेलेक्टिव स्टडी के थ्रू ही एक चैप्टर, एक पर्टिकुलर यूनिट के अंदर में क्या-क्या पढ़ना है, सिर्फ उसको ही पढ़कर आप अच्छे नंबर ला सकते हो। तो उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे कि कौन-कौन सी चीज़ें आपके एक पर्टिकुलर यूनिट के अंदर में इंपॉर्टेंट है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आपके फिफ्थ यूनिट का नाम है भारतीय दर्शन तथा पर्यावरण। अब देखो, भारत के दर्शन करने वाले हैं कि भारत किस प्रकार का है और उसके पर्यावरण किस प्रकार की चीज़ें हैं पर्यावरण के अंदर में, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, चलिए स्टार्ट करते हैं। यूनिट मतलब फिफ्थ के अंदर में जो हमारा पहला चैप्टर आता है, पंद्रहवां चैप्टर, जिसके अंदर हम बात करेंगे मानव प्रकृति अंदर सम, अंतर संबंध का। जो आपका पहला चैप्टर था, सेम टॉपिक था मानव प्रकृति अंतर संबंध का, कि किस तरह से मानव का प्रकृति के साथ अंतर संबंध है, इंटर रिलेशन है, उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। तो एक ही क्वेश्चन यहाँ पे आता है जो इंपॉर्टेंट है कि भारतीय दार्शनिकों के द्वारा, ठीक है, भारतीय दार्शनिक जो भारत के विचारक थे या फिर अलग-अलग लोगों के द्वारा उसका, उनका क्या मानना था पर्यावरण को लेकर, किस तरह की उनकी थिंकिंग थी। तो देखो, भारत के अगर इतिहास में देखोगे, प्राचीन भारत के इतिहास में देखोगे, तो पर्यावरण को हम पूजते हैं, पूजा करते हैं। कैसे? आप पीपल की पेड़ की पूजा करते हो, हमारे यहाँ पे पीपल को नहीं काटा जाता है ऐसा माना जाता है। नीम की पेड़ की पूजा की जाती है, बरगद की पेड़ की पूजा की जाती है, ठीक है। और कई सारे पुराण जो ग्रंथ हैं, ठीक है, उपनिषद है, उसके अंदर में इनका जिक्र किया गया है। जैसे मत्स्य पुराण की आप बात करो तो मत्स्य पुराण के अंदर में कहा गया है कि अगर आप एक पेड़ लगाओगे, ठीक है, तो वो आपके 10 पुत्रों के बराबर है, बराबर है, ठीक है। आपका जो 10 पुत्र का जो सहयोग मिलेगा ना, ठीक है, बच्चे पैदा करना भी क्या होता है कि एक माना जाता है कि भाई आपने धर्म का काम किया, ठीक है। पुराने टाइम में राजाओं के जो बच्चे होते थे, राजा महाराजाओं के, वो माना जाता था कि वो अपने समाज के लिए भलाई का काम कर रहे हैं, क्योंकि अगर राजा ने अच्छा काम किया तो उसका बच्चा भी अच्छा काम करेगा, ये उम्मीद रखा जाता था, ठीक है। पर आज के समय तो ये चीज़ें बदल गई हैं, बच्चा पैदा करना मतलब वो अलग चीज़ है, वहाँ पर टॉपिक में नहीं जाना, ठीक है। नॉर्मली यहाँ पे बात मैं ये करना चाहता हूँ कि मत्स्य पुराण के अंदर में भी जिक्र किया गया कि एक पेड़ आपके 10 पुत्रों के बराबर है, ये माना गया, ठीक है। वहीं पर अगर आप देखोगे कई सारे जो उपनिषद है, ग्रंथ है, पुराण है, उनके अंदर में इनका जिक्र किया गया है, पर्यावरण का जिक्र किया गया है। तो किस तरह से उसका चीज़ें हैं भारतीय दृष्टिकोण के हिसाब से, वो आपको यहाँ पे बताना है। दूसरा यहाँ पे टॉपिक एक रहता है प्रदूषण को लेकर कि भारत के अंदर में जो प्रदूषण है, ठीक है, किस तरह से प्रदूषण, मतलब आज के समय पर्यावरण, ये आधुनिक युग के हिसाब से मान लो क्वेश्चन है कि भारत के अंदर में पर्यावरण प्रदूषण, ठीक है, किस तरह से पर्यावरण का दोहन हो रहा है, ठीक है, पर्यावरण का दोहन किस तरह प्रकार से किया जा रहा है, उसको लेकर क्वेश्चन आ जाता है। तो आपको वो डिफाइन करना पड़ेगा कि पर्यावरण का दोहन किस प्रकार से हुआ, जिसके अंदर में आप स्टार्टिंग से लेकर उपनिवेशिक काल को पूरा दिखाओगे कि किस तरह से दोहन हुआ। तो जैसे वनों के अंदर में पहले क्या था, जनजातीय लोग रहा करते थे जो जंगलों पर निर्भर थे, सॉरी, वनों पे निर्भर थे वो रहा करते थे। पर धीरे धीरे जब अंग्रेज आए तो उन्होंने देखा कि यार भारत के अंदर में तो इतने सारे वन संसाधन है, ठीक है, फिर उसका वो उपयोग किया किया जाने लगा और उपयोग की जगह वो दोहन हुआ, ठीक है, उसका शोषण किया गया जंगलों का, तो वो किस प्रकार से रहा, क्या भारतीय दृष्टिकोण है, वो आप यहाँ पे डिफाइन करोगे। तो इसमें से जो पहला वाला जो टॉपिक मैंने बताया था ना वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, तो उसको जरूर देखिएगा, पढ़िएगा सही से। अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर 16, जिसके अंदर हम बात करते हैं संरक्षण की युगीन प्रवृत्तियां, ठीक है, किस तरह से संरक्षण हुआ, जैसे पर्यावरण संरक्षण क्या है, किस तरह से हम पर्यावरण को बचा सकते हैं, ठीक है, पर भारतीय दृष्टिकोण के अंदर में संरक्षण के संबंध क्या है, ठीक है, भारत के जो लोग थे उनका क्या दृष्टिकोण था पर्यावरण संरक्षण को लेकर, उसके बारे में आप यहाँ पे बताना है। तो यही इसके अंदर में इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा, कुछ खास नहीं है, ठीक है। अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर 17 का, जिसके अंदर हम बात करते हैं परिवर्तन, किस तरह से चेंजेस हुआ। तो यहाँ पे ना कुछ खास इसके अंदर में भी टॉपिक नहीं है, पर कई बार टिप्पणी बेसिस क्वेश्चन आ जाता है कि पर्यावरण को लेकर इस्लाम धर्म ने क्या माना, ठीक है, पर्यावरण को लेकर ईसाई धर्म ने क्या माना, तो उसको यहाँ पे आपको डिफाइन करना है, उसको आपको यहाँ पे बताना है, ठीक है। कुछ खास नहीं था इस यूनिट के अंदर में, एक ही क्वेश्चन जो आपका 15वां चैप्टर में बनता है कि भारतीय दृष्टिकोण के हिसाब से पर्यावरण किस प्रकार का है, जिसमें आप प्राचीन भारतीय इतिहास को दिखाओगे पर्यावरण के बारे में, जो अलग-अलग उपनिषद ग्रंथ इनके थ्रू जो हमें जानकारी मिलती है वो आप बताओगे, ठीक है। मौर्य काल को लेकर जो अलग-अलग मौर्य काल हो गया, अशोक सभ्यता हो गया, ठीक है, अशोक सम्राट का पूरा ये टाइम पीरियड को आप कवर करते हुए जाओगे, जिसके अंदर में अलग-अलग जो जानकारी के स्रोत है उसके आधार पर पर्यावरण के बारे में आप बताओगे और अच्छे नंबर वहाँ पे मिलते हैं, ठीक है। तो ये यूनिट यहीं पर खत्म होता है। अगर आपको कहीं पे कोई डाउट है, कुछ कंफ्यूजन है, तो नीचे में सब डिस्क्रिप्शन के अंदर में सभी Social Media platform के लिंक दिए हुए हैं, वहाँ से डायरेक्टली ज्वाइन करके मुझसे अपना डाउट क्लियर कर सकते हो। या फिर अगर आपको व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करना है तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, ठीक है, कमेंट बॉक्स में, वहाँ से आप डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हो। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.